गोलू राजा कह रहे हैं कि हम तो आज से छह महीने पहले ही भरी सभा से मंच पर खड़े होकर यह हिदायत दे दिए थे कि आप लोग कभी भी कहीं भी पवन सिंह को बुला लीजिएगा, एक बार को आप लोग खेसारी लाल यादव को बुला लीजिएगा, गुंजन सिंह को आप चाहिएगा तो बुला लीजिएगा, लेकिन आप गलती से भी कभी Akshara singh को किसी स्टेज प्रोग्राम में मत बुलाइएगा, क्योंकि Akshara singh बेइज्जती कराने वाली लड़की है। इस लड़की को समय का महत्व नहीं पता है। Akshara singh को किसी की प्रतिष्ठा का जरा भी ख्याल नहीं है। अक्षरा एक विश्वसनीय कलाकार कभी हो ही नहीं सकती, उसके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता। Akshara singh ऐसी कलाकार है जो कहती कुछ और है, करती कुछ और है। इसलिए हम आप लोगों से कह रहे हैं कि आप लोग पवन खेसारी को एक बार यहाँ बुला सकते हैं, लेकिन Akshara singh को बुलाने की गलती कभी मत करिएगा। इसके बावजूद भी समस्तीपुर के लोगों ने Akshara singh को बुलाया और उसका नतीजा क्या हुआ ये सबके सामने है। गोलू राजा कहते हैं कि हमको अच्छे से पता है कि जो लोग भी पांच लाख, छह लाख, सात लाख देकर Akshara singh को प्रोग्राम करने के लिए बुलाएगा वो लोग जरूर भुगतेगा, क्योंकि अक्षरा को मंच, माइक और दर्शक का कोई ख्याल ही नहीं है। इतना ही नहीं, Akshara singh पर टिप्पणी करते हुए गोलू राजा ये भी कहते हैं कि हमने सोच लिया है कि अब हम कभी Akshara singh के साथ प्रोग्राम नहीं करेंगे। अगर कमेटी के लोगों ने हम दोनों को एक साथ किसी मंच पर बुला भी दिया तो हम कभी Akshara singh को गायकी में मदद नहीं करेंगे। उनका अपना गाना होगा तो गाएंगी, हम अपना गाएंगे, अपना जमाएंगे, लेकिन अब हम मंच पर उनका सहयोग नहीं करेंगे। बाकी हम आपको आगे की वीडियो भी बताते हैं कि स्टेज स्टार कहे जाने वाले गोलू राजा ने Akshara singh को लेकर क्या कुछ कहा, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल जब से Akshara singh ने समस्तीपुर वाले कार्यक्रम में मंच पर माइक फेंका है, तब से इस मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बना दिया गया है। भोजपुरी में काम करने वाले लगभग लगभग जितने भी कलाकार हैं उन सबका इस मुद्दे पर राय जानने का प्रयास किया जा रहा है कि उनका, उनकी नजर में Akshara singh का माइक फेंकना कितना सही है, कितना गलत। इसी क्रम में जब गोलू राजा से एक यूट्यूबर ने पूछा कि मंच पर माइक फेंक कर गुस्से में मंच छोड़कर चले जाना आपकी नजर में कितना सही है, आपको क्या लगता है Akshara singh ने जो किया वो कहाँ तक सही है, तो गोलू राजा ने सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हमने बहुत पहले इस बात की हिदायत दे दी थी कि आपको कहीं भी किसी भी कलाकार को बुला लीजिएगा, लेकिन आप पवन सिंह को बुला लीजिएगा, आप खेसारी लाल यादव को बुला लीजिएगा, लेकिन कभी भी Akshara singh को किसी भी प्रोग्राम में बुलाने की भूल कभी मत करिएगा। अगर आप बुलाते भी हैं तो आपको भुगतना पड़ेगा, क्योंकि Akshara singh समय पर पहुंचने वाली लड़की नहीं है। Akshara singh को मंच की गरिमा का कोई ख्याल नहीं है। इससे पहले भी गोलू राजा ने एक मीडिया प्लेटफॉर्म को इंटरव्यू दिया था और उसमें भी गोलू राजा ने Akshara singh पर टिप्पणी करते हुए ये बात कही थी कि Akshara singh विश्वसनीय कलाकार नहीं है, उनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता है। इतना ही नहीं, गोलू राजा अपने पुराने इंटरव्यू में ये भी कहते हैं कि मैं पहले Akshara singh का बहुत सम्मान करता था, मेरी नज़र में Akshara singh की बहुत रिस्पेक्ट थी, मैं उनकी एक्टिंग का फैन था, उनके डांस का फैन था, मैं खुद को Akshara singh का बहुत बड़ा प्रशंसक मानता था, इसलिए मैं अपने कहने पर Akshara singh को वहां बुलाया था। लेकिन गिरिडीह वाले कार्यक्रम के बाद मेरा मन उनसे हट गया। उस दिन मुझे महसूस हुआ कि Akshara singh को किसी भी कलाकार की, किसी भी आयोजक की गरिमा का कोई ख्याल नहीं है। अक्षरा को सिर्फ समय से पैसा लेने आता है, लेकिन कहीं भी समय से पहुंचना नहीं आता। इतना ही नहीं, जब गोलू राजा से पूछा जाता है कि आप आगे कभी Akshara singh के साथ प्रोग्राम करेंगे या नहीं, मंच शेयर करेंगे या नहीं। तो गोलू राजा ने कहा कि पहली बात तो ये कि वहाँ मेरी गलती नहीं थी, वहाँ अक्षरा की गलती थी, इसलिए Akshara singh को मुझसे माफ़ी मांगना चाहिए था, Akshara singh को सॉरी बोलना चाहिए था। और जहाँ तक बात रही आगे साथ में प्रोग्राम करने की, तो अगर कमेटी की तरफ से मेरे साथ Akshara singh को बुलाया जाएगा या Akshara singh के साथ कभी मुझे बुलाया गया तो हम उनके साथ मंच शेयर तो कर लेंगे, लेकिन हम उनका साथ नहीं देंगे। यहाँ साथ देने का मतलब गायकी में साथ नहीं देने से है। गोलू कहते हैं कि वो अपना गाएंगे, हम अपना गाएंगे, वो अपना जमाएंगे, हम अपना जमाएंगे, लेकिन मेरा उनसे कोई मतलब नहीं रहेगा और ना ही हम उनके गायकी में कोई मदद करेंगे। इसके अलावा जब गोलू राजा से पूछा गया कि क्या आपने कभी किसी मंच पर माइक फेंका है, तो गोलू राजा ने कहा कि कभी नहीं, और ऐसा किसी को भी करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इस माइक की वजह से आपको लाखों लोग सुनते हैं, उसी माइक के माध्यम से आपकी आवाज़ लाखों लोगों तक पहुंचती है। ऐसे में माइक फेंक कर इंसान सिर्फ और सिर्फ एक कलाकार अपने मंच का और अपने दर्शकों का अपमान करता है। ऐसे में ये गलती भूल से भी किसी को नहीं करनी चाहिए। इसके साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।